दांत में कीड़ा लगने से हैं परेशान तो अपनाएं ये तीन घरेलू नुस्खे, तुरंत मिलेगी राहत। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आप सभी जानते हैं हमारे दांत अच्छे से खाना चबाने के काम आते हैं। इनमें थोड़ी सी भी तकलीफ होती है तो हमारा खाना पीना मुश्किल हो जाता है। कितनी भी भूख लगी हो लेकिन उसके बाद भी कुछ खा नहीं पाते हैं। दांतों से जुड़ी वैसे तो कई समस्याएं हैं, लेकिन कीड़ा लगना एक कॉमन समस्या है जिसके पीछे कई कारण हो सकते हैं। अगर एक बार दांत में कीड़ा लग जाए तो दवाओं और ट्रीटमेंट का सहारा लेना पड़ता है। यहाँ इस वीडियो में आज हम आपको कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे के बारे में बताने जा रहे हैं जिनकी मदद से आपको राहत मिल सकती है। बात करते हैं क्यों लगता है दांतों में कीड़ा। डेंटल कैविटी या कैविटी तब होती है जब दांतों की सतह में छोटे-छोटे छेद होते हैं। यह दांतों की सतह पर बैक्टीरिया के कारण होते हैं जो शुगर या एसिड बनाते हैं। यह सबसे कॉमन एक बैक्टीरिया है जिसे स्ट्रेप्टोकोकस म्यूटेंस के नाम से भी जाना जाता है। लौंग का तेल लगाएं। अगर आपके दांत में कीड़ा लग गया है तो लौंग का तेल आपको इसे हटाने में मदद कर सकता है। इसके लिए आपको प्रभावित क्षेत्र पर लौंग का तेल लगाकर कुछ देर के लिए छोड़ना पड़ेगा। वहीं अगर आपके पास लौंग का तेल नहीं है तो आप लौंग का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगला है फिटकरी। दांत से संबंधित रोगों के लिए फिटकरी अहम भूमिका निभाती है। आप फिटकरी को बारीक पीसकर और उसमें नमक मिलाकर एक पेस्ट तैयार कर सकते हैं। फिर ब्रश या उंगली की सहायता से अपने दांतों में लगा सकते हैं। इससे कीड़े हटाने में आपको काफ़ी राहत मिलेगी। आप चाहें तो फिटकरी के पानी से कुल्ला भी कर सकते हैं। अगला है सरसों का तेल। सरसों का तेल दांत दर्द और ओरल हेल्थ के लिए अच्छा माना जाता है। सरसों के तेल में हल्दी और नमक मिलाकर प्रभावित क्षेत्र पर लगाने से दांत के दर्द और कीड़े से छुटकारा पाया जा सकता है।